दोस्तों मैंने पहले वीडियो में आपको जानकर दिखाएते कि जितने भी मैंने प्रोड़क्त दिखाएते कोई सभी एक दोसों बीवी का प्रोड़क्त लेकर आप बिजनीस की सुरुवात कर सकते हो और मुखा मिलता आपको सांदार लाको रुपे के लिए काम तो करना पड और लोग अपने साथ आते हैं जैसे ही मनते हैं कि आपने जानकर दिराई और एक आदमे को जानकर दिराई और वो आपके साथ काम करने के लिए आता है दोसों बीवी के साथ में और दोसों बीवी का प्रोड़क्त परचेस करके आपके साथ काम करने के लिए आता है तो आप आपकी income निकल की आती है यहां सीध़ा सिदा 500 रूपय क्योंकि एक बीवी की जो विल्व है हमारी यहां वो है डाई रूपया तो यानी 200 को डाई से गुणा करोगे तो आपकी income निकल की आती है 500 रूपया ऐसे ही हम दूसरे आदमी को आप जान कारे दिलवाती हो वो भी आपक दो सेल पर परतिक बीवी पे एक रुपया एक्स्ट्रा देती है यानि 200 बीवी यानि प्लस आपको 200 रुपया इंसेंटिव मिलेगा 200 रुपया बोनस के रूप में मिलता है यानि आपने काम किया तो आपके साथ हमारी संस्ता पेमेंट कर रहे है सीधा-सीधा 700 रुपया एक सेल पर पहले सुरू की एक सेल पर 200 बीवी की पर समझ में आ रहा ऐसे ही दूसरी सेल पर भी 700 रुपया यानि हमारी संस्ता पेमेंट करती है वो करती है पेर के अंदर यानि जोड़े के अंदर पेमेंट करती है तो आपकी पहली दो सेल पे आपकी इंकम निकड़ गया आएगी 1400 रुपया समझ में आ रहा अब क्या है ऐसे ही आपके साथ पेर बढ़ते जाएगे और आपकी इंकम आती रहेगी अब मैं आपको बताऊ कि एक आदमी बात लाखो रुपय की हो रही है कम से कम एक सब्ता में टाइम निकाल के कितने लोगों को जानतारी दे सकता है पांस साथ दर्स बीस जितने चाहे उतने दे सकता है लेकिन अगर कम से कम की बात करें तो अगर बात लाखो रुपय की हो तो एक दिन में वो एक गंटा निकाल सकता है यस या नो? तो साथ दिन के भाई साथ गंटे हो गए यानि साथ लोगों को जानतार दिला दी लेकिन मैं तो मानतूं कहीं बार आज में बीजी होता है और वो बीजी हो गया मानते है ताइम नहीं निकड़ा उसके पास, अरे भैस आप एक दिन संडे का टाइम निकाल के दो गंटा तो निकाल सकता है, और दो गंटे का मिनलब है कि आपने दो लोगों को जानकार दी एक सप्ता में, तो एक साल में कितने सप्ता होते हैं, बावन, तो आपके द्वारा जानकार दिलाएगी कितने लोगों को, एक सो चार लोग हो, क्या लगता सर, एक सो चार में से कितने परसेंट लोग होंगे, जो लाख रुपे कमाना चाहते हैं, कमाना पदे को सारो ही चाहते हैं, लेकिन ऐसा कोई काम नहीं है, जिसको सभी करते हैं, और ऐसा भी कोई काम नहीं है, अब यह 104 में से अगर आप देखा जाए तो आपके इसाफ से कितने पर्षेंट लोग काम करेंगे 40, 50, 70, 80, कितने पर्षेंट लोग काम करेंगे 40% आपकी बात सही है विल्कुल 40% क्योंकि कोई भी अगर बिजनिस अगर ग्रो करता है तो 33% कम से कम उसका रेशियो रहता है तब ही वो ग्रोथ करता है और फायदे में रहता है लेकिन मैं आपको बताऊ हमारी सहस्ता का रेशियो है 50 से 60% से उपर है यहां मैं आपको बताऊ कि आपने जान कर दी 100 लोगों को और आपके साथ आते है 40 लोग मैं तो मान देता हूं कि 40 नहीं हम इस बीजिस को बिल्कुल लो लेवल से लेके देखते है कि हमारे साथ कम से कम काम होता है तो भी हमें कितना फायदा होता है मानते है आपके साथ 40 नहीं 20 लोग तो आएंगे और कोई होता है तो उसको कोई फायदा होता है क्या नहीं सर पैसा मिलता कहीं सर नहीं मिलता लेकिन यहां क्या है 10% का भी बहुत बड़ा फायदा है पहला फायदा क्या है कि अगर आप इस काम को ज्यादा नहीं 4 साल तक करते हो तो आपके साथ क्या है इतना बड़ा काम होगा आपने कभी सोचा नहीं होगा कैसे कि पहले साल आपने जान कर दी सो लोगों और आपके साथ आते हैं मानते हैं दस ही लोग दस लोग आगे यानि आपके साथ दस लोगों की टीम होगी दस लोगों ही टीम होगी अब कोई काम सीख के अच्छा ह करना चाहते हैं अभी 10 आधमि काम सीखे के करेंगे तो काम बढ़ेग अगले वन तो मानते हैं इन 10 लोगों के साथ ही यादी नहीं काम नहीं बढ़ाया है वह तो बढ़ा है लेकिन आम तो मानते हैं कि कम से कम इन 10 लोगों में साथ भी 10-10 लोग ही आते हैं तो आपकी टीम कितनी हो गई? सो लोगों ऐसे तीसरे साल में ये सो आदमी भी आप वला ही काम करते हैं और इनके साथ भी 10-10 ही आते हैं तो आपकी टीम हो गई? एक अजार आदमी और चोते साल में ये एक अजार आदमी भी आप वाला भी काम करते हैं इनके साथ भी दस दसी आते हैं तो आपकी टीम हो जाएगी दस अजजार लोगों की होती है हमारे संस्ता डायमंड की उपादी देखकर आदमी को रिटायर कर देगी और इनको फोने का पहना किigmat हज्जारों की भीड में पुरे परिवार के साथ सम्मान किया जाता है, जो किसी का भी नहीं होता है, चलो यह तो हो गया मानसम्मान, हमने काम किस l один किया पैसे कमाने के लिए, तो आप ने 4 साल काम किया तो आपने कमाया किया, देख लेते हैं, हमारे श बिजनिस हुआ टोटल दजाट लोगों के साथ 200 बीवी के हिसाब से तो आपके साथ बीवी हो गये कितने 20 लाख बीवी हो गये अब एक बीवी का कितना रूपया बताए मैंने 1,5 रूपया है तो डहे से इसको गुणा कर देते हैं तो आपके टोटल इंकम निकल के आती है पचास लाख हो गया यह हो गया काम का पैसा है अब मुझे बताओ ऐसा कोई काम है जिसको बंद करने के बारे भी पैसा है नहीं गोवर्मेंट सेक्टर में भी पैंशन बंद हो गई लेकिन यहां क्या होता है यहां मिलती आपको रोयल्टी कमिशन और रोयल्टी कमिशन का मतलब है कि आपने कोई काम किया है और उसके बदल में आपको रोयल्टी मिलेगी यानि इस दुनिया में तीन फिल्डे से हैं जिन में रोयल्टी मिलती है गीतकार संगीत का लेखक साइंटिस्ट चोता फिल्डे डारेक्ट सेविंग का तो हमारी संस्ता भी रोल्टी कमिशन देती है पीडी दर पीडी रोल्टी कमिशन मिलता है तो यहां भी हमारी संस्ता रोल्टी कमिशन देती है अधिकतम 2 लाक रुपे पर्थी सफता महिने की बात करें तो चार सफता होते हैं तो यानि आपको मिलें कितने? चार दूनी 8 लाक रुपे महिना यानि 8 लाक रुपे महिने की एक कम है अब ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारी सन्ता ने 2020 से संदर अल्टरा- इंकम प्लान लॉंच किया है जिसमें आपको Repurchase की इंकम और मिनेगी ये था Team Commission Team Business Income और मैं आपको बताओंगा कि यहां से हमारी संटा देती है Repurchase Income अमानते हैं जैसे आपको मैंने सुरू में बताया कि यहां से पहले सान आपके साथ पहले साल में क्या हुआ कि यह वर्स लिख देता हूँ मैं पहले साल में आपके साथ टीम कितनी दस लोगों की आई थी और ये दस आदमी जादा नहीं परतेक महीने 32 बीवी का 32 बीवी का मतलब हो गया कि महीने में जो हम हल्दी मिर्ची धनिया टूथ पेट साबून यूज करते हैं वो उस बनिया की दुकान से ना पर्चीज करके खुद की दुकान से पर्चीज करते हैं और ये दस आदमी परतेक महीना भी तो आपकी बीवी बन गए कितने 320 बीवी और एक बीवी पे ड़ह रुपया है तो यहां से आपकी इंकम होगी सीदी की सीदी 800 रुपया ऐसे दूसरे साल में जैसे यहां ये लोग काम करते हैं और ये लोग आपके साथ काम करते हैं जैसे सो लोग आ गए और इन सो आदमीयों ने भी 32 बीवी परतेक महीना पर्चेजिंग की तो 32 बीवी पर्चेजिंग की महिना इनकम परति महिना चल रही है तीसरे साल में इन एक आज़ार आदमी ने जो आपके साथ आयेते एक हज़ार आदमी परतेग महिना अगर हल्दी मीर्ची धनिया भी खाता है परतेग महिना खाएगा तो बहर की दुकान से ने लिगए यहां से लेता है तो आपकी ये बीवी हो गई 32 हजार बीवी और एक बीवी पे डाय रुपया यानि आपकी इंकम हो गई कितनी 80,000 रुपया परती महीना महीना और चोते साल में ये 10 अजजार आदमी भी आपके साथ जो आ रहे हैं और ये भी अगर परते महीना हल्दी मिर्ची दणिया भी लेते हैं तो परते साभून भी लेते हैं तो आपकी इंकम हो गई यहां पर टोटल भी वी होगी 3,20,000 और आपकी इंकम होगी यहां से 8,00,000 रुपया महीना यानि एक एवरेज देखा जाए तो सब्तेए का कितना पड़ गया 2,00,000 रुपया परती सब्ता अभी मैंने पहले आपको बता है 2,00,000 रुपया सब्ता यहां से कमाए जा सकता 2,00,000 रुपया सब्ता यहां से अभी दोसतों मैं आपको बताओं क्योंकि हमारा बिजनिस प्लान है no वो, उल्ट्रा बिजणिस प्लान है, और Од्रा में क्या है, हमारी संस्ता ने एक ॆईडी है आपके साथ, यह आपको, आपकी एक आईडी पे तीन ग्रूप दियें, तीन बिजणिस ग्रूप दियें आपको, और एक ग्रूप में आप यहा से, क्या मैं लेकिन होता कि हमारे संस्ता ने एक और इंकम आपको एक्स्ट्रा दिये वह इंकम होती है कि आप अगर दो दो लाग रुपे यहां ले रहे हूं कोई बात नहीं यहां से आपको हमारे संस्ता 20% इसका भी 20% और इसका 30% ऐसे करके इंकम दे रही है यानि अगर दो लाग यहां कमारे हो दो लाग यहां कमारे हो और दो लाग यहां कमारे हो तो जो दो गुरूप है लास्ट के जो छोटे गुरूप है उनसे आपको 20% और 30% इंकम यानि दो लाग यह और दो लाग का 20% यानि 2,40,000 और इधर से 2,30,000 का तीस पर्चेल यानि 2,60,000 यानि आपकी टोटल इंकम कितनी हो गई यहां से 7,00,000 रुपे सब्ता यानि वीक और री पर्चेजिंग की इंकम परती ग्रूब पे 2,00,000 रुपे सब्ता यानि 2,00,000 रुपे सब्ता परते ग्रूप तो यह हो गई आपकी साथ लाग और यह हो गई छे लाग रूपया सब्ता विकली तो आपकी टोटल कितनी हो गई तेरा लाग रूपया परती सब्ता तेरा लाग रूपया सब्ता यानि तेरचो बावन लाख रुपया प्रती महिना कैसा लागा सर बरौसा होता है नई सर जिन्दगी के किसी भी फिल्ड में चले जाना ऐसा कभी नहीं होगा कि इतनी इंकम कोई ले सकता है लेकिन एक दुनिया का ऐसा फिल्ड है डारेक्ट सेलिंग का फिल्ड और इसमें भी एक ऐसी दमदार कमपनी है जो सेट्षोब जो आज यहां से अलिट्रा बिजनिस प्लान लोंच कर चुकी है और धेर सारे लोगोंने पहले आठ लाग रुपय महिना कमाया अभी आपके बीच में धेर सारे लोग इस इंकम को क्वालिफाई करने है तो बलाई हो विश्योवल दा बेस्ट एंड गो डायमेंट और यहां से इंकम लोग बाउन लाग रुपय महिना थेंक्यू नमस्कार